नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है हमारे YouTube channel में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे Jtet paper 2 का विषय कुड़माली भाषा के syllabus के बारे में। दोस्तों, ये जो syllabus है class 1 to 5 और 6 to 8 दोनों में आपके काम आएगा। दोस्तों, एक बात हम बता देना चाहेंगे कि अभी तक जेक ने कोई ऑफिशियल syllabus की घोषणा नहीं की है। ये जो syllabus तैयार किया गया है जेटेट के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन के आधार पर, साथ ही साथ हाल फिलहाल के वर्षों में जो कुड़माली से क्वेश्चन पूछे गए हैं विभिन्न परीक्षाओं में, उसके आधार पर इस पर syllabus को तैयार किया गया है। तो उम्मीद किया जाता है कि लगभग यही सारी चीज़ें जेटेट में पूछी जाएंगी, इससे बाहर की चीज़ें नहीं पूछी जाएंगी। और हो सकता है एक आध परसेंट पूछी भी जाएं, कोई कहना मुश्किल है, लेकिन ज़्यादातर चीज़ें आपको यहीं से मिलेंगी, ऐसा हमारा पूरा विश्वास है। दोस्तों, साथ ही साथ हम आपको बताएंगे कि आपकी तैयारी में कुड़माली की कौन-कौन सी पुस्तकें सहायक सिद्ध हो सकती हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो सबसे पहले हमें क्या पढ़ना है? कुड़माली व्याकरण। ये मोस्ट इम्पोर्टेंट चीज़ है कि व्याकरण से ही ज़्यादातर चीज़ें, ज़्यादातर क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो व्याकरण में हमें क्या पढ़ना है? संज्ञा। संज्ञा को कुड़माली में आंगा कहा जाता है। ये सारी चीज़ें भी याद रखना है। कभी-कभी डायरेक्ट पूछा जाता है ऐसा सवाल कि संज्ञा को कुड़माली में क्या कहा जाता है, तो आंगा। सर्वनाम को आईजी, वचन को लेखा, लिंग को लिंग ही कहा जाता है, पुरुष को जन, बेरा यानी कि इसको काल हिंदी में, परिक इसको कारक को परिक कहा जाता है, एकुन समास को कहा जाता है, आहना लोकोक्ति को कहा जाता है, मुहजरा मुहावरा को कहा जाता है, प्रत्यय उपसर्ग, पहेली जान कहनी को कहा जाता है, शब्द शब्द, वर्णमाला और कुड़माली का भाषा का परिचय। ये सारी चीज़ें आपको कुड़माली व्याकरण में अच्छी तरह से पढ़नी है। और हमारे चैनल पर भी ये सारी चीज़ें उपलब्ध है, वहाँ पर भी आप देख सकते हैं। उसके बाद सेकंड पॉइंट क्या है? कुड़माली लोक साहित्य। कुड़माली लोक साहित्य के अंतर्गत क्या आता है? लोकगीत। लोकगीत में क्या है? करम गीत, बिहा गीत, डांडधरा गीत, डमकच गीत। तो इन सारी चीज़ों की आपको बेसिक जानकारी रखनी है। कैसी जानकारी रखनी है कि करम गीत में विभिन्न प्रकार के गीत होते हैं, जैसे जावा उठा गीत होता है, करम भाषा गीत होता है। तो किस किस प्रकार के गीत होते हैं करम गीत में, उसको जानना है। उसी तरह बिहा गीत में भी कुछ विशेष प्रकार के गीतों को बारे में आपको जानना है। उसके बाद डांडधरा गीत किसे कहा जाता है, ये आपको जानना है। उसके बाद डमकच गीत किसे कहते हैं, ये सब चीज़ जाननी है आपको।
और इसके लिए आपको कौन सी पुस्तक पढ़नी है यह भी आपको बता देते हैं। दोस्तों, कुड़माली व्याकरण की बहुत सारी पुस्तकें अभी मार्केट में अवेलेबल हो गई हैं, सफल प्रकाशन की, शिवांगन की, इसके अलावा और दूसरे दूसरे प्रकाशन की। फिर एच एन सिंह की पुस्तक है और बहुत सारे लेखक हैं, देवेंद्र नाथ महतो। तो जो भी पुस्तक आपको पसंद आता है, कोई भी एक पुस्तक आप आंख मूंद के उठा लें। इसमें आपको ये टेंशन नहीं लेना है कि कौन सा लेखक का अच्छा है या ख़राब है। आपको जो भी मन करता है एक पुस्तक को उठा लें कुड़माली व्याकरण की, तो आपको वहाँ से व्याकरण वाला पोर्शन की कवर हो जाएगा, साथ ही साथ कुड़माली लोक साहित्य वाला भी पोर्शन कवर हो जाएगा। उसके बाद बात आती है लोक कथा की। तो लोक कथा में हमें क्या पढ़ना है, पुइतू बूढ़ा, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, बार बार एग्जाम में यहाँ से बहुत सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। पुइतू बूढ़ा कहानी को अच्छी तरह से पढ़ना है। फिर कर्मा धर्मा, जो कर्मा पूजा के दौरान सुनाई जाती है, सात भाई एक बहन की कहानी, ये पढ़ना है। चरवाहा और राइकसिन, ये भी पढ़ना है। इसके अलावा हो सके तो दो चार और कहानियों को पढ़ लें और वो वे कहानियाँ हमारे चैनल पर जल्द ही उपलब्ध करा दी जाएंगी। तो पुइतू बूढ़ा, कर्मा धर्मा, सात भाई एक बहन, ये तीन कहानी मोस्ट इम्पोर्टेंट है और बार बार यहाँ से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। उसके बाद नेक्स्ट है आधुनिक साहित्य। आधुनिक साहित्य मतलब आधुनिक लेखकों द्वारा इन कहानियों को लिखा गया है। तो आधुनिक साहित्य में कुड़माली कहनी जुड़ती एक पुस्तक है जो चंद्रमोहन महतो के द्वारा इसको, मतलब इसके संपादक हैं चंद्रमोहन महतो, कुड़माली कहनी जुड़ती। तो इसमें सात कहानियां हैं, तो इन सातों कहानियों को आप एक दो बार ज़रूर पढ़ लें, क्योंकि यहाँ से भी सवाल बहुत पूछे जाते हैं। खास करके ये जो सबरनखा नदी जन्म है और ये जो भाई भाई है, इन दोनों से बहुत क्वेश्चन पूछे गए हैं हाल फिलहाल के वर्षों में। लेकिन आपको क्या करना है, एक भी कहानी नहीं छोड़नी है, ये सातों कहानियों को पढ़ना है। शिकार कहानी है चंद्रमोहन महतो के द्वारा लिखी हुई, और कौन सी कहानी किसने लिखी है इसको तो ज़रूर याद रखें, ये तो ज़रूर पूछा जाएगा। शिकार कहानी चंद्रमोहन महतो के द्वारा लिखी गई है। सबरनखा नदी जन्म श्याम सुंदर महतो, सियारेक, चौकछाली, खीरोधर महतो, भाई भाई खगेंद्र महतो के द्वारा, जेनी जागावहान, चंद्रमोहन महतो, छटपटी, बसंत कुमार मेहता, बाछा, हरदेव नारायण सिंह। तो इनको दो तीन बार जरूर पढ़ लें सभी कहानियों को, और <clears throat> इसके पात्रों और घटनाओं को याद रखना पड़ेगा आपको।
इसके अलावा <clears throat> आगे आपको देखते हैं, आगे देखते हैं क्या होता है। झारखंड की सामान्य जानकारी, मतलब झारखंड के बारे में सामान्य जानकारी। तो झारखंड जीके तो आप पढ़ते ही होंगे, तो इसके लिए आपको विशेष अलग से ध्यान नहीं देना है। झारखंड की विशेष मतलब थोड़ी बहुत जानकारी होनी चाहिए, जैसे राजधानी, जिला, यहाँ की जनसंख्या कितनी है, यहाँ का सबसे ऊंचा पहाड़ क्या है, कौन-कौन सी नदियाँ हैं, मतलब झारखंड के बारे में थोड़ी मोड़ी बेसिक जानकारी होनी चाहिए जो आपके पास होगी। <clears throat> तो इसके लिए आपको ज़्यादा टेंशन नहीं लेना है, झारखंड जी के पढ़ते ही होंगे। उसके बाद ये एक महत्वपूर्ण पॉइंट है, कुड़माली के प्रसिद्ध पुस्तकें और उसके रचनाकार। तो कुड़माली में बहुत सारी पुस्तकें हैं जो व्याकरण की किताब में लिखी हुई मिलेंगी, तो उन उन पुस्तकों के बारे में थोड़ी बहुत आपको जानकारी रखनी है कि उस वह पुस्तक किससे संबंधित है। जैसे एक एग्जाम्पल देते हैं, जैसे केरिया बहू क्या है, वो एक नाटक है और कालीपदो महतो के द्वारा लिखी गई है। तो बेसिक जानकारी आपको रखना है। जैसे गांधी की जय क्या है, एक उपन्यास है। तो उस तरह से पुस्तकों के बारे में बेसिक जानकारी है, जैसे कोई कविता संग्रह है, कोई <clears throat> नाटक है, कोई उपन्यास है, तो ऐसे याद रखना है और साथ ही साथ उसके रचनाकार के बारे में भी याद रखना है। उसके बाद क्वेश्चन पूछे जाते हैं अपठित गद्य से। तो अपठित गद्य मतलब ऐसे क्वेश्चन जो आपके syllabus में नहीं है, आप मतलब पैसेज जिसको बोला, बोला जाता है अपठित गद्य, मतलब कहीं से एक पैराग्राफ दे दिया जाएगा और वहाँ से कुछ क्वेश्चन उठाए जाएंगे। तो इसके लिए भी आपको अलग से तैयारी नहीं करनी है, ये डायरेक्ट आप परीक्षा हॉल में इसको सॉल्व कर सकते हैं। आगे देखते हैं क्या है। उसके बाद पढ़ना है जीवनी। जीवनी का मतलब क्या होता है, किसी के जीवन के बारे में जानना। तो जीवनी हमें क्या पढ़ना है, जैसे महान लोगों के बारे, रघुनाथ महतो, शहीद रघुनाथ महतो, विनोद बिहारी महतो, सुनील महतो, बिरसा मुंडा, सिद्धू कान्हू, और इसके अलावा और भी कुछ पढ़ सकते हैं, लेकिन मुख्य रूप से यहीं से सवाल पूछे जाते हैं। रघुनाथ महतो, विनोद बिहारी महतो, सुनील महतो, बिरसा मुंडा, सिद्धू कान्हू, इनका जन्म कब हुआ था, इनके गांव का नाम क्या था और इन्होंने इनके जो मुख्य कार्य क्या हैं, ये सब जरूर याद रखें। उसके बाद कुरमाली रचनाकारों की जीवनी, कुड़माली के जो प्रमुख रचनाकार हैं उनकी जीवनी। तो जीवनी में क्या क्या चीज़ आपको मुख्य रूप से पढ़ना है, जन्म, मृत्यु और किस गांव में हुआ था, किस जिले में हुआ था, और इनकी प्रमुख रचनाओं को और इनके शिक्षा दीक्षा के बारे में भी थोड़ा याद रख सकते हैं। तो कुड़माली रचनाकारों में कौन कौन प्रमुख हैं? हरदेव नारायण सिंह, अनंत केसरियार, बसंत कुमार मेहता, लखीकांत मुत्रुवार, नंद किशोर सिंह, सृष्टिधर महतो, खुदीराम महतो, केशव चंद्र टिडवार, मानसिंह महतो। तो ये सारी जीवनियाँ भी आपको कुड़माली की व्याकरण किताब में मिल जाएंगी, तो इसके लिए अभी टेंशन नहीं लेना है। और यदि आपको नहीं मिलती हैं तो हमारे यूट्यूब चैनल में तो ज़रूर मिल जाएंगी, तो हमारे यूट्यूब चैनल को भी देखते रहिए। उसके बाद एक नाटक पढ़ना है। नाटक है केरिया बहू, ये कालीपदो महतो के द्वारा लिखी गई है। दोस्तों, नाटक में आप, ये बहुत लंबा चौड़ा नाटक है, तो मान लीजिए आपको पूरा नाटक याद नहीं भी रहता है तो कम से कम इसके जो प्रमुख पात्र हैं इस नाटक के, उनको ज़रूर याद रखें। उसके बाद क्वेश्चन पूछे जाते हैं कुड़माली भाषी संस्कृति से संबंधित, यानी कि जो कुड़माली भाषी, कुड़माली बोलने वाले लोग हैं, उस क्षेत्र की संस्कृति, पर्व त्योहार के बारे में भी आपको थोड़ा बहुत नॉलेज होना चाहिए। तो कुड़माली भाषी क्षेत्र में जो पर्व त्योहार मनाए जाते हैं, तो कुड़माली भाषी क्षेत्र में बोला जाता है कि 12 मासे 13 पर्व, मतलब 12 महीना में कुल 13 पर्व मनाए जाते हैं। तो उन पर्वों को के बारे में थोड़ा बहुत जानकारी रखना है कि कौन से महीने में और किस कारण से पर्व को मनाया जाता है। जैसे टुसु पर्व हुआ, कर्मा पर्व हुआ, बांधना पर्व हुआ, तो ये सब कब मनाए जाते हैं उसको आपको याद रखना है। साथ ही साथ उसके बाद देखते हैं खेती बाड़ी से संबंधित। तो खेती बाड़ी से संबंधित आपको थोड़ा बहुत याद रखना है, जैसे कि जो हल घुमाने का काम होता है जिसको क्या कहा जाता है, अखाइन यात्रा, तो वो कब होता है, मतलब हल जो खेती बाड़ी से संबंधित जो उपकरण होते हैं जैसे हल, मकरी हुआ, बाएं तरफ का बैल को क्या कहा जाता है, दाहिने तरफ का बैल को क्या कहा जाता है। तो खेती बाड़ी से संबंधित जो बेसिक जानकारियाँ होती हैं उनको भी आपको जानना है। उसके बाद शादी ब्याह के नेक जोग, इसमें थोड़ा बहुत शादी ब्याह का नेक जोग को भी जानना है। तो दोस्तों, ये है जेटेट का syllabus और ये लगभग तैयार, इस syllabus में लगभग सारी चीज़ों को कवर किया गया है और इससे बाहर की चीज़ें पूछने का उम्मीद बहुत ही कम है। थोड़ा बहुत हो सकता है एक आध पूछ भी दे, लेकिन ज़्यादातर चीज़ें आपको यहीं से मिलेंगी। तो उम्मीद करते हैं आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगले वीडियो में फिर मिलेंगे कोई नए टॉपिक के साथ। तब तक आप अपना ख्याल रखिए। धन्यवाद।